बाई, एसूस विवोबुक सीरीज के इतने लाप्टॉप लाँच होते हैं, इतने मॉडल है, फिलिप है, OLED है, IPS है, H-Series वाले, ग्राफिक कार्ड वाले, विदाव ग्राफिक कार्ड बाई, मेरा दिमाग कन्फ्यूज हो जाता है, अब इनके Intel 13 जेनरेशन वाले और AMD 7000 विवोबुक भी लाँच हो चुके हैं, और भाई, बहुत का रिवीव कर दूँगा चैनल पर, डिसीजन आपके आद में छोड़ दूँगा, हाँ, जाता रिवीव होने के पाद, तिक दिमाग में, कंपैरेशन वगरा जोगा, वह हम बाद में किसने लिस्टिकल वीडियो म साथ आता है, यू सीरीज वाला, MS Office आपको मिल जाएगा, 360 degrees वाल लाप्टोबाइ, स्टाइलस इसके साथ है, और यह जो लाप्टोबाइ, आज की रेट में 80,000 एक चल रहा है, बाकी रेट हमेशा चेंज होते रहते हैं, यह वीडियो अगर एक साल बाद आप देख रहोंग मिल जाता है, हमारे को एक 45 वाट का पावर एडाप्टर, एक साथ में मिल जाती है पावर कॉर्ड, और यह हमारा में लाप्टाप, सिल्वर कलर में चका चॉन, और नीचे थोड़ी बहुत पुस्तगी बादचीत, अब में डबबा खुल लिए, अब जरा पैन का डबबा ख और यहां पर खोलने के बाद, फुल 360 वाला महौल यहां पर मिल जाएगा, तकनीकी बादचीत का लिए इसके अंदर i5 1335 U processor मिलता है, जो मारा 10 code 12 threads वाला processor है, 2P cores मिलते है, 8D cores, Intel Iris XC graphics के अंदर मिलते है, 16GB DDR4 RAM मिलते है, 3200 MHz clock speed वाली और यह dual channel में है, और यह मेरे को ड्रॉ 4GB maximum upgrade कर सकते हो, इसके अंदर RAM हो, और इसके अंदर मिलते है, 512GB के SSD, अब यह Gen 3 है, Gen 4 यह नहीं पता, read and right speed आप देख सकते हो, read speed 4300 आ रही है, और write speed 1814 आ रही है, हो सकता है, मेरी unit में कोई दिकत हो, जहां तक हो मिलते है, Gen 4 SSD तो भाई मिलनी चाहिए, और साथ में मिलता है Wi-Fi 6E, Bluetooth version 5.0, and MS Office Home and Student आपको मिलता है, lifetime के लिए, तो भाई यहीं पर बात कर लेते हैं, किन users को target करता है, जो office जाने वाले लोग हैं, जिनको stylus चाहिए, touch वाला laptop चाहिए, document वाले काम करते हैं, तो उन लोगों को यह target करता है, इसलिए MS Office 7 में दिया गया, और 16GB RAM है, तो अर Geekbench 6 के scores है, और हमने crossmark भी निकाला था, उसके scores भी इसके processor के साफ से ठीक टाक आगे थे, और यह हमारा PCMark 10, 5000 प्लस है, जो कि अच्छा माना जाता है, अब बहुत से लोगों को डाउट होगा, कि यह क्या number number है, हमें समझ मीं नी आ रहा, मैं हूँ भाई साफ समझाने के और यहां पर इस laptop के अंदर basic चीज हमने करके देखी, जैसे multitasking, बहुत सारे tabs बगारा खोल के देखी, बहुत सारी multiple side by side applications कोल के देखी, 16GB RAM होने के विए से कोई lag बगारान मिला, smooth चल रहा था laptop, ऐसी कोई दिक्कत नी है, और यहां पर हमने इसके ओपर 1080p level की video editing भी करके stylus इसके साथ मिलता है, वो सब काम भी आराम से करवा देगा, और अगर college जाने वाले हो, basic level की coding करनी है, तो वो laptop भी करवा देगा, जादा high level की नी, और अगर live streaming के बारे में सोच रहे हो, इसी laptop से single live stream को भी आपको lecture लेने हो, यह YouTube पर basic live जाना हो, तो वो इस पर कर सकते है, को gaming test भी हमने किया, यहाँ पर gaming की बात और GTA 5 टेस्ट नहों, I mean thin and right laptop में, तो क्या फायदा, यहाँ पर 1080p पर टेस्ट कर रहे है, और जो settings है, by default इसने very high, high और normal का mixture उठा ली थी अपने आप से, और यहाँ पर as obvious हमारे को 40 to 45 fps मिल रहे थे, जो की playable होते है, तो अगर आपका इस दूसरे वाले studio में test किया था, यहाँ पर AC चल रहा था, तो इसलिए CPU temperatures कम है, normal room temperature अगर आपका 30 degrees के आसपास होगा, तो इसके temperature 80 अबव या 90 के आसपास जा सकते है, उसके बाद हमने test किया Valorant और हमारा resolution 1080 भी था, graphics quality को रखा तो लोग पर और नीचे जो extra settings थी वो भी हमने off की थी, और यहाँ पर आप Valorant इस laptop पर आराम से बढ़िया frame rate पर खेल सकते हो, laptop की display 60Hz वाली है, तो यहाँ पर laptop भी display पर वो मसा नहीं आएगा, बट हाँ, external monitor लगाना हो through HDMI या type C, तो उस पर बढ़िया frame rate आप ले सकते हो, मतला अच्छे refresh rate वाले monitor पर और यहाँ पर 10 GB के आस सच नहीं है, और हाँ जो इसका interior है और पीछे से laptop वह हमारे को polycarbonate में मिलता है, और overall इंटीर से भी अगर आप लुक देखोगा, लगता प्यारा है, और पीछे से कुछ ऐसी looks मिल जाएंगी, यहाँ पर air intake के vents वगएरा बन रखें, यहाँ पर speaker मिल जाएंगे हमारे को, और इसके थोड़े से unstable हैं, और यहाँ पर इस laptop का width 1.5 kg है, मतलब एकदम lighter side भी नहीं है, जो 1.2, 1.3 होता है, लेकिन 1.5 kg है, एक हाथ से उठा सकते हो, normally travel करना हो, carry करना हो, आपके कंदों पर ज़्यादा जोर नहीं डालेगा, thin and light series है, अलग users को target करता है, शूरू से बता रहा और यहाँ पर कितने watt की power delivery support करता है, वो कहीं mention नहीं था, 45 watt लगाया था तो चलिया था, उससे उपर तो फिर चली जाएगा, और दूसरी side पर type A port मिलता है, USB 2.0 वाला, यह भी 3.0 वाले देते, 2013 में fast speed वाला, disappointment, और यहाँ पर 10 keyless chiclet keyboard मिलता है, जिसमें 1.4 mm का key travel आपको मिल सकते हैं, और यह laptop Windows Hello के support के साथ भी आता है, मतलब fingerprint आपको उसके अंदर में लेगा, जो इसका power button है, keyboard के उपर यह इसका fingerprint है, और अच्छा कासा fast काम कर जाता है, ऐसी कोई दिक्कत लगी नहीं मेरेको, और यहाँ पर 14 इंचिस का laptop है, इसका trackpad अच्छा है, स्मूध है, नहीं बार बता चुक हूँ, जो IPS term है, वो LG और फिलिप्स में trade mark करवा रखे है, तो laptop IPS लेवल यूज करते हैं, तागी खर्चा कम पड़े, और यह laptop आता है, 60 Hz के रिफ्रेस्ट के साथ, वैसे मेरे साब से 2030 में 90 Hz मिनिमम कर देना चीए ब्रांट्स को, क्योंकि laptop में 90 Hz एक ब ठीक हैं, बहुत ही बेकार भी नहीं कह सकते हैं, बहुत ही अच्छे भी नहीं कहेंगे, यहां पर content देखना हो तो को ऐसी दिक्कत नहीं होगी, अगर आपको बेसिक वाले टास्क चाहते हो कि आपको colors में ही आपका profession है, तो यह display आपके काम नहीं आएगी, color accuracy के लिए आपको नोटमेकिंग वाले काम करने हो, online classes अगर आप लेते हो, या even photoshop अगर आप चलाते हो तो इसकी डिस्प्ले पर रहाम सुझाता है, और यह उसका isu spend 2.0 stylus है, वह 4096 level pressure sensitivity वाला है, तो यहां पर stylus ठीक मिलता है, जिस price point पर लाप तो यहां पर stylus से आज सच कोई दिक्कत नहीं तो यहां पर हलके हाथ से pencil चलाओगे, पतली बदी लाइना, टाइट हाथ से चलाओगे, एक दम मोटी मोटी से हो जाती है, लेकिन IPS पैनल है, जैसे जोर से pencil चलाता है, तो स्क्रीन में IPS में वह ऐसे screen हिलती हिलती, वह इसके अंदर रिखती है, OLED बगरा का panel होता है, तो उसक अंदर वह चीज नहीं होती है, बट वही बात है, 80,000 रोपे में touch और OLED सब दे देंगे, बच्चे की जाने लोगे तुम, और जिसके stylus में आप मारे को type C port भी मिल जाता है, यह stylus rechargeable है, और यह जो laptop की touchscreen है, वह सिर्फ stylus से ही नहीं है, आप हाथों से भी चला सकते हो, उंगल और यहां जाता है, बड़ी अपार्ट, Full HD webcam मिलता है, dual array microphone के साथ, और noise cancellation वगर आथो आपको मिली जाएगी, कुछ ऐसी mic की quality है, और ऐसी webcam की quality है, light control भी अच्छी कर रहा है, तो बता ना comment section में कैसी लेगी, और यहां पे webcam के उपर हमारे को physical privacy shutter मिल जाता है, एकदम ऐसे left करें और hacking वगर का बड़ा scene है तो अपना webcam बंद रखो, जाधा personal चेहरे बारे दिखायने कोई जरूरत नहीं है, जब जरूरत हो तब ही खोलो, और यहां पे speaker अच्छे मिल जाता है, क्योंकि sound by Harman Chacha, I mean sound system इसका Harman Carden की तरफ से है, और यहां पे wattage mention नहीं करी, 2 watts सा तो मेरे को उ और हलका बहुत bass भी मिल जाता है, overall sound quality में above average कहूंगा, एकदम average वाली नी, थोड़ी सी उपर, और बहुत बेस्त है, थोड़ी जीचे, तो वह वाली sound, समझे, और यह laptop आता है, 50 watt hour battery के साथ, और battery बागा बच्चका सा मिल जाता है, क्योंकि U-series का processor है, हमने basic task करके देगे, keyboard backlight off पे bright desk थोड़ी जी कम कर ली ती, और यहां पे different task हो लिए, different applications open कर ली, net surfing पकर ली, YouTube चला के छोड़ दिया, तो उसमें 5-6 घंटे का backup यह देगा था, जो की decent है, अगर फिर Intel Evo वाले laptop लोगे तो उसके अंदर 9 plus hours पता होगा आपको, तो बाई यह था इसका पूरा review वीव performance laptop देख रहे हैं, तो इस price point वे आपको better performing laptop मिल जाएंगे with H-series processor, जो हमारे gaming वाल laptop होते हैं, यह different users को target करता है, जैसे 360 यह touch है, यहाँ पे, आप normally अपने हाथों से इसकी scrolling वगएरा कर सकते हो, ज्यादा भारी laptop नीची है, 1.5 kg के आसपासी का weight है, तो यहाँ पे carry वगएरा क तो सारे task में काम आता है, आपको कैसा लगा laptop आप मेरे को comment section बता सकते हो, पसंदाब वीडियो तो like मार देना, और कोई laptop का review चाहते हो, वो भी आप बता सकते हो, और subscribe करके जाना पहली बार आया तो, मिलते हैं नेक्स वीडियों अब तक के लिए, बाई!